नमस्कार, तो देखिए आपको पता है कि पीजीटी के exam का शेड्यूल जो है वो कुछ एक exam का शेड्यूल अभी आ चुका है। जो भी अपकमिंग exam है पीजीटी का वो है पीजीटी कॉमर्स का exam, जो कि अगले महीने 12 तारीख को जो है वो होने वाला है। तो पीजीटी कॉमर्स का ही प्रीवियस पेपर जो है आज हम डिस्कस करेंगे और प्रीवियस पेपर को डिटेल से जो है वो डिस्कस किया जाएगा, ताकि अगर कोई भी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाए पूछा जाए किसी भी पीजीटी के exam में तब भी हेल्प मिल सके और लिंक करके क्वेश्चन पूछा जाए तब भी हेल्प मिल सके। तो हर एक क्वेश्चन को बड़े ही अच्छे से समझेंगे, डिटेल से डिस्कस करेंगे और डेफिनेटली हेल्प होगी भी आपकी, जैसे कि पहले भी होती रही है। क्वेश्चन नंबर 61 देखिए, बोलते हैं किस रियासत के राजा जो थे वो सन 1840 के आसपास सिखों की सेना के आक्रमण से बचने के लिए पहाड़ों की ओर जो था वो भाग गए थे। तो बोलते हैं कि कौन सी ऐसी रियासत थी जिसके शासक जो था वो 1840 ईस्वी में सिखों की सेना के आक्रमण से बचने के लिए जो था वो पहाड़ों की ओर जो था वो भाग गए थे। तो ये थी कुल्लू रियासत। कुल्लू इसका ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए कुल्लू रियासत थी जहाँ के शासक जो था वो 1840 में भाग गए। क्वेश्चन पूछने वाला ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि कौन से ईयर में कुल्लू के शासक जो था वो सिखों के आक्रमण से बचने के लिए जो था वो भाग गए थे, तो 1840 में भागे थे। अब किस तरह से ये पूरी बात रही होगी वो हम जानते हैं। अब देखिए यहाँ से क्या हुआ, उस टाइम राजा अजीत सिंह जो था वो कुल्लू के राजा हुआ करते थे। राजा अजीत सिंह को जो था वो सिखों के जो सम्राट थे शेर सिंह, उन्होंने जो था वो कुल्लू रियासत से जो था वो खदेड़ दिया था और 1840 की ये बात है कि इनको यहाँ से भगा दिया गया था। और उसके बाद ये जाते हैं एक ब्रिटिश रियासत के अधीन आती थी एक सांगरी रियासत। सांगरी रियासत में जाकर ये जो है वो शरण लेते हैं, परंतु फिर 1841 में इनकी मृत्यु भी हो जाती है और कुल्लू जो है वो 1840 में जो था वो सिखों के अधीन आ गया। 1840 में ये सिखों के अधीन आ गया और 1846 तक ये सिखों के अधीन ही जो था वो रहा था। और पहला सिख युद्ध होता है जब एंग्लो सिख वॉर होता है 1846 में, तब कुल्लू रियासत जो था वो सिखों के कब्जे से छूट जाती है और ये ब्रिटिशर्स के अधीन जो था वो चली जाती है। तो ये भी ध्यान रखना है कि कब जो था ऐसा हुआ था कि कुल्लू जो था वो सिखों के कब्जे से छूट गया था और ब्रिटिशर्स के अधीन जो था वो आ गया था। तो वो 1846 में हुआ था और उस टाइम जो था वो फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर जो था वो हुआ था। ये आपने ध्यान रखना है। उसके बाद देखो बहुत लंबा सिनेरियो रहा देखने को हमें, परंतु उससे पहले क्या हुआ था, उससे पहले 1820 में हमें देखने को मिलता है कि उस टाइम अजीत सिंह ही जो था वो यहाँ के राजा हुआ करते थे। अजीत सिंह के कार्यकाल के दौरान मूरक्राफ्ट एक प्रसिद्ध यात्री था जिसने जो था वो कुल्लू की यात्रा जो था वो की थी। कुल्लू के बारे में जानने को मिलता है कि कुल्लू की कुल्लू रियासत की स्थापना जो था वो विहंग मणिपाल के द्वारा की गई थी। कुल्लू का वर्णन हमें देखो इसका इसके बारे में रामायण से जानने को मिलता है, विष्णु पुराण, महाभारत, मार्कंडेय पुराण, बृहन संहिता, इन सभी में जो है वो कुल्लू का वर्णन देखने को मिलता है। यहाँ पर कुल्लू को जो है वो कुल्लूत कहकर जो है वो मेंशन किया गया है। कुल्लू की राजधानी देखो जब सबसे बनी थी पहली राजधानी इसकी तो जगत सुख में जो था वो स्थापित की गई थी और उस टाइम माता हडिम्बा देवी के आशीर्वाद से जो था वो विहंग मणिपाल ने ये स्थापना जो था वो यहाँ पर की थी। कुल्लू की राजधानी बाद में शिफ्ट भी होती रही। विशुद्ध पाल यहाँ के शासक बने तो कुल्लू की राजधानी जगत सुख से स्थानांतरित करके नगर में बना दी गई। उसके बाद भी हमें देखने को मिलता है कि कुल्लू की राजधानी जो था वो नगर से भी बाद में चलकर शिफ्ट की गई।
कुल्लू के जो एक महान शासक रहे, सबसे शक्तिशाली शासक जिनको आप कहेंगे, वो जगत सिंह जो था वो रहे थे, जिनके कार्यकाल के दौरान जो था वो कुल्लू का दशहरा भी जो था वो स्टार्ट किया गया था। और औरंगजेब ने जो था वो इन्हें कुल्लू का राजा जो था वो कहा था, यानी कि कुल्लू का राजा जो था वो औरंगजेब इन्हें कहते थे, ये आपने ध्यान रखना है। तो इस तरह का सिनेरियो जो था वो रहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 62 नंबर क्वेश्चन बोलते हैं नूरपुर रियासत के किस राजा ने चंबा चंबा रियासत के क्षेत्र में तारागढ़ का किला जो था वो बनाया था। ये तारागढ़ का किला जो है वो चंबा में स्थित है, परंतु बनवाया किसके द्वारा गया था? बनवाया ये नूरपुर के शासकों के द्वारा गया था। नूरपुर के ऐसे कौन से शासक थे जिनके द्वारा ये किला जो था वो बनवाया गया था? तो नूरपुर के ये शासक थे जगत सिंह। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। जगत सिंह जो था ये नूरपुर के शासक थे जिनके द्वारा ये किला जो था वो बनवाया गया था। पहला ही क्वेश्चन क्या बनेगा कि नूरपुर ये जो तारागढ़ किला है ये कहाँ पर स्थित है? आपका आंसर होगा चंबा में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन क्या होगा? दूसरा क्वेश्चन होगा कि बनवाया किसके द्वारा गया था? आपका आंसर होगा नूरपुर के शासक जगत सिंह के द्वारा बनाया गया था। जगत सिंह के कार्यकाल के दौरान कहा जाता है कि जहांगीर जो था वो यहाँ पर विजिट करने आया था 1622 के आसपास। और जगत सिंह जगत सिंह ने क्या किया था, पहले तो नूरपुर का नाम धमेरी हुआ करता था। तो नूरजहां जो नूरजहां जो जहांगीर की पत्नी हुआ करती थी उसको सम्मान देते हुए जो था वो क्या जगत सिंह ने जो था वो नूरपुर का नाम जो था वो डाल दिया था। पहले धमेरी होता था, पर धमेरी से उसने नूरपुर ही नाम जो था वो रख दिया। फिर कहा जाता है कि राजा जो था, जो जहांगीर था, वो तो यहाँ पर बसना चाहता था, अपना महल बनाना चाहता था, परंतु जगत सिंह बड़ा चालाक था। जगत सिंह ने कहा कि भाई उसने जगह ही कुछ ऐसी दिखाई जहाँ पर लोगों को जो है वो गले में बड़े बड़े टॉन्सिल्स हुए थे और लोगों की स्थिति ठीक नहीं थी। उसने कहा कि यहाँ की हवा ही ऐसी है, जो भी यहाँ पर रहता है उसको ऐसा ही हो जाता है। और जहांगीर ने जो था वो इनकार कर दिया था। बड़ा मतलब बड़ी बुद्धिमत्ता, शार्पनेस बहुत ज़्यादा थी राजा में। और हम बात करें कि नूरपुर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो नूरपुर रियासत जो थी ना, इस रियासत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसकी स्थापना जो था वो जेठपाल के द्वारा की गई थी। कब की गई थी? लगभग एक हज़ार ईस्वी पूर्व जो था वो इसकी स्थापना जो था वो की गई थी। कौन सा नूरपुर का शासक ऐसा था जो सिकंदर लोधी का समकालीन था? वो भीमपाल यहाँ का शासक था जो सिकंदर लोधी का समकालीन था। कौन सा शासक ऐसा था जो अलाउद्दीन खिलजी का समकालीन था? तो जसपाल जो था वो अलाउद्दीन खिलजी का समकालीन था। आपने ध्यान रखना है कि नूरपुर रियासत जो था वो सिखों के कब्जे में कब आ गई थी? तो 1781 में जो था वो नूरपुर रियासत जो था वो अंग्रेजों के कब्जे में जो था वो आ गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। नूरपुर के जो था अंतिम शासक भी पूछे जा सकते हैं, तो वीर सिंह जो था वो यहाँ के अंतिम शासक हुए, अंतिम राजा हुए। तो ये सारा नूरपुर के बारे में ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं at which place does the river Beas enter Kangra district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि कौन से स्थान पर तो ये जो ब्यास नदी है ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में जाकर जो है वो प्रवेश करती है। अगर हम बात करते हैं HIMACHal PRADESH में नदियों की, तो पांच ही तो नदियां बहती हैं, इनके बारे में कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो वो कभी भी गलत नहीं होना चाहिए। ब्यास नदी जो है वो कौन से स्थान पर जो है वो क्या करती है, कांगड़ा में एंटर करती है। तो ये संधोल नामक स्थान पर जो है वो कांगड़ा में एंटर कर जाती है। क्या है ब्यास की पूरी कहानी, किस तरह से ये कहाँ पर एंटर करती है, क्या करती है क्या नहीं करती है, वो अभी हम यहाँ पर जानेंगे ब्यास नदी के बारे में। देखिए ब्यास नदी जो है ना वो रोहतांग दर्रे के समीप कहीं से निकलती है और ये नदी जो है वो हिमाचल प्रदेश में जो है वो लगभग 256 किलोमीटर के आसपास जो है वो बहती है। एरिया जो ये कैच कैचमेंट एरिया इसके तहत आता है वो 1200 स्क्वायर किलोमीटर के करीब करीब जो है वो आ जाता है। ये नदी जो है वो मंडी में एंटर करती है भजौरा के समीप, ये आपने ध्यान रखना है। भजौरा के समीप ये मंडी में जो है वो एंटर कर जाती है। उसके बाद मंडी को छोड़ती है और कांगड़ा में एंटर कर जाती है संधोल के समीप, ये आपने ध्यान रखना है। ठीक है जी, ये आपको पता चल गया। उसके बाद जो है वो क्या करती है, ये नदी पंजाब में जो है वो एंटर कर जाती है मीरथल के समीप, ये आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर ये पंजाब में जो है वो एंटर कर जाती है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा को जो है वो यहाँ पर छोड़ देती है और बाद में चलकर ये सतलुज नदी के साथ ही जो है वो एंड में जाकर जो है वो मिलती है, ये पता होना चाहिए। ब्यास नदी का जो वैदिक नाम है वो अर्जिकिया इसका वैदिक नाम है, संस्कृत नाम जो है वो विपाशा है। ब्यास कुंड जो जो कि ब्यास कुंड या फिर जो रोहतांग दर्रे के समीप जो है वो स्थित है, वहाँ से ये निकलती है एग्जैक्टली। इसकी जो मुख्य रूप से सहायक नदियाँ आ जाती हैं वो कौन कौन सी जो है वो आती हैं। तो ब्यास की मुख्य सहायक नदियों में बारे में बात करें तो बनेर, बाणगंगा, लूणी, पार्वती, सैंज, तीर्थन, हारला, उहल, ये जो है वो इसकी मुख्य रूप से सहायक नदियाँ जो हैं वो आ जाती हैं। ठीक है, हमने क्या जाना था कि ब्यास नदी हिमाचल प्रदेश में 256 किलोमीटर के करीब जो है वो बहती है। हिमाचल प्रदेश में जो सबसे लंबी नदी बहती है वो सतलुज नदी जो है वो बहती है। चलो अभी आप कमेंट करके बताओ कि ये कितने किलोमीटर जो है वो बहती है। यहाँ से ना एक रिवीजन हो जाएगा और ये याद अगर डाटा नहीं रहता तो वो भी याद फिर रह जाएगा। अगला क्वेश्चन तो बड़ा ही आसान है, बोलते हैं in which district is in of Himachal Pradesh is Lama lake. तो लामा डल लेक पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में जो है वो स्थित है। हिमाचल में देखो गिनी चुनी ही तो लेक्स आती हैं। अगर हम बात करते हैं कि ये लामा झील जो है वो कहाँ पर पड़ती है, चंबा डिस्ट्रिक्ट में जो है वो पड़ती है, ऑप्शन सी सही आंसर है। इसके एल्टीट्यूड की अगर हम बात करते हैं तो इसका एल्टीट्यूड 3962 मीटर के आसपास जो है वो आ जाता है। थोड़ी बहुत वेरिएशन आपको डाटा में कहीं ना कहीं पर देखने को मिल सकती है, परंतु थोड़ा सा आप याद रखें, थोड़ा सा मतलब अप्रोक्सीमेटली में याद रखें। चंबा डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन सी झीलें जो है वो पड़ती हैं। चंबा ज़िले में जो है वो चम, चमेरा झील जो है वो पड़ती है, जो कि रावी नदी के ऊपर जो है वो बनी हुई है। चमेरा में चमेरा चमेरा झील जो है वो कौन सी नदी के ऊपर बनी हुई है, रावी नदी के ऊपर बनी हुई है। चंबा में जो है वो महाकाली झील जो है वो जाता है, जो कि 3657 मीटर एल्टीट्यूड पर जो है वो स्थित है। चंबा में खजियार झील आ जाता है, जो 1951 मीटर एल्टीट्यूड पर जो है वो स्थित है और खजियार को ही मिनी स्विट्ज़रलैंड भी जो है वो कहा जाता है। चंबा में गड़ासरू झील आती है, जो लगभग 3505 3505 मीटर एल्टीट्यूड पर स्थित है। चंबा में मणिमहेश झील जो है वो स्थित है, जो कि लगभग 3950 मीटर एल्टीट्यूड पर जो है वो स्थित है। और मणिमहेश यात्रा भी जो है वो होती है, जो कि हर साल होती है और ये यात्रा जो है वो काफ़ी फेमस है। जन्माष्टमी के दिन जो है ये यात्रा स्टार्ट होती है, ये आप ध्यान रखें। तो ये डिस्ट्रिक्ट चंबा की लेक्स के बारे में पता चल गया। और हिमाचल की थोड़ी थोड़ी लेक्स में आपको रिवाइज करवा देता हूँ, जैसे कि मंडी की कलासर लेक, मंडी की कुंतभ्योग लेक, मंडी की कुमारवाह लेक हो गई और गढ़ कुफ्फर लेक हो गई शिमला की, चंद्रनाहन लेक हो गई शिमला की, कराली झील हो गई शिमला की, भृगु झील हो गई कुल्लू की, मंतलाई झील हो गई कुल्लू की, दशहर झील हो गई कुल्लू की, रेणुका झील डिस्ट्रिक्ट सिरमौर की हो गई, जो कि लार्जेस्ट नेचुरल लेक जो है वो हिमाचल प्रदेश की आती है। सोरंग लेक कुल्लू की, नाको लेक जो है वो कुल्लू की हो गई। गोविंद सागर जो कि लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है वो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में जो है वो पड़ती है, वो भी आपने ध्यान रखना है। मैंने मोटे तौर पर ये सारा ही रिवाइज कर लिया। और जो हिमाचल की हमने पढ़ी वो तो देखो, जो कि हमने स्पेसिफिक रूप से चंबा की पढ़ी, वो एल्टीट्यूड भी हमने उनका जाना। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं what is the main occupation of Turis. तो बोलते हैं तुरी, ये एक ट्राइब कास्ट यहाँ पर पाई जाती है। बोलते हैं कि इनका मेन मुख्य पेशा क्या है, और ये क्वेश्चन मैंने पहले डिस्कस किया हुआ है तो गलत नहीं होना चाहिए, किसी भी हाल में ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है कि इनका जो मुख्य पेशा है वो म्यूजिक और डांसिंग है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर आ जाएगा। म्यूजिक और डांसिंग इनका मुख्य पेशा है। मिशन एलाइड में ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी पढ़ा है, तो देखो हेल्प तो कहीं ना कहीं पर मिल रही है। ये क्वेश्चन अगर आपने मिशन एलाइड देखा है तो कभी गलत नहीं होता। फिर अगर देखो इस ट्राइब के बारे में आप कुछ जानते हैं तो देखो इस ट्राइब को जो है, इस ट्राइब के बीच में जो मुख्य रूप से डांस पॉपुलरली परफॉर्म किया जाता है वो रासा डांस जो है वो परफॉर्म इनके द्वारा किया जाता है। ये आपने ध्यान रखना है। आपने ध्यान रखना है कि इनके बीच में जो अलग अलग मैरिज के टाइप्स होते हैं, जैसे कि जो बट्टा सट्टा हम पढ़ते हैं, झंझारा हम पढ़ते हैं, हर हम पढ़ते हैं, वो इनके बीच में भी जो है वो मैरिज के टाइप होते हैं। तो इनके बीच में ये मैरिज के टाइप आपने ध्यान रखने हैं। इनके बारे में जो इनके फेयर फेस्टिवल हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। हरियाली का मेला ये अगस्त के महीने में मनाते हैं। बुढ़ी दिवाली ये मनाते हैं, जो कि तीस दिन बाद जो है वो नई दिवाली के बाद जो है वो मनाई जाती है। एक होलाच त्यौहार ये मनाते हैं, ये त्यौहार आपने ध्यान रखना है, इस तरह से मैं लिख देता हूँ। एक होलाच त्यौहार ये मनाते हैं और ये फेस्टिवल ऑफ लाइट्स होता है जो कि मानसून में जो है वो मनाया जाता है। बीसू का मेला जो है ये मनाते हैं। बीसू का मेला फर्स्ट ऑफ बैसाख को जो है वो मनाया जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। और इस तरह से इनके फेयर ध्यान हो गए, मैरिज का इनका जो टाइप है, कस्टम्स हैं, वो सिस्टम ध्यान हो गया, इनके बीच में जो पॉपुलर डांस परफॉर्म किया जाता है वो हो गया। तो यहाँ से कोई भी मिलता जुलता क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो वो भी आपका भी ठीक ही होगा। हमने अभी पढ़ा बट्टा सट्टा झंझारा, ये कहाँ पर जो है हमने पढ़े हैं वैसे एक्चुअली में। तो देखो झंझारा और बट्टा सट्टा हमने पढ़ा है कि गद्दी गद्दी जो ट्राइब है ना उनके बीच में ये मैरिज के टाइप जो है वो परफॉर्म किए जाते हैं। तो उसी तरह इस तुरी कास्ट कम्युनिटी के बीच में भी जो है ये परफॉर्म किए जाते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, बोलते हैं in which district of Himachal Pradesh is Silla peak. तो सिल्ला पीक कहाँ पर स्थित है, कभी गलत होगा ही नहीं, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में जो है ये स्थित है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अच्छा ठीक है कि सिल्ला पीक जो है वो किन्नौर में जो है वो स्थित है। क्या क्या क्वेश्चन, अब देखो exam देखो इतना कंपटीशन बहुत ज़्यादा है तो ऐसे आसान क्वेश्चन पूछे जाए चांसेस बहुत कम है। स्टेटमेंट में ये क्वेश्चन अकेला आ सकता है, दो स्टेटमेंट्स दे दी, एक स्टेटमेंट ये बना दी और दूसरी कोई और बना दी, वो हो सकता है।
अगर हम बात करें कि सिला पीक, सिला पीक देखो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में जो है वो पड़ती है और झांस्कर रेंज में जो है ये आती है। झांस्कर जो कि ट्रांस हिमालय की एक ब्रांच है, वहाँ पर ये आती है। इसका जो एल्टीट्यूड है वो लगभग 7025 मीटर के आसपास जो है वो स्थित है। मतलब वेरिएशन देखने को कहीं ना कहीं पर डाटा में मिल जाती है थोड़ी थोड़ी, परंतु जो मतलब एक डाटा हमारे पास था उसके अकॉर्डिंग हमने ये जान लिया इसका एल्टीट्यूड। अब देखो हम इंपॉर्टेंट डाटा जानते हैं हिमाचल की अलग अलग पीक्स के बारे में। एक लियो पार्ग्युल पीक पड़ती है, उसका एल्टीट्यूड कितना है 6791 मीटर उसका एल्टीट्यूड स्थित है, जो वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में ही जो है वो स्थित है। एक मनेरंग पीक आती है, मनेरंग पीक की बात करें तो वो स्पीति में जो है वो आती है और उसका एल्टीट्यूड है 6597 मीटर, ये आपने ध्यान रखना है। एक मुल्किला पीक जो है वो आती है, मुल्किला पीक जो है वो लाहौल स्पीति में पड़ती है और 6520 मीटर जो है वो इसका एल्टीट्यूड है, वो आपने ध्यान रखना है। एक जो है वो किन्नर कैलाश आपने पढ़ा है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर का, जिसका एल्टीट्यूड 6500 मीटर जो है वो आ जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। दिब्बी पोखरी पिरामिड आपने ध्यान रखना है। दिब्बी पोखरी पिरामिड जो है वो कुल्लू में स्थित है और 6400 मीटर जो है वो इसका एल्टीट्यूड स्थित है। 6400 मीटर जो है वो इसका एल्टीट्यूड स्थित है। गेफांग पीक की अगर हम बात करें तो गेफांग पीक जो है वो लाहौल स्पीति में स्थित है और 6400 मीटर इसका एल्टीट्यूड जो है वो स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है गेफांग पीक का एल्टीट्यूड। और अगर हम बात करें इंद्रसान पीक की तो देखो इंद्रसान पीक कुल्लू और मनाली के बीच में ये पड़ती है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में ये स्थित है और इसका एल्टीट्यूड कितना है तो इंद्रसान का जो कुल्लू और मनाली यानी कि डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ती है 6220 मीटर जो है वो इसका एल्टीट्यूड स्थित है। तो ये हमने बड़े पाँच दस कोई जान ली अलग अलग पीक्स हिमाचल की जो टॉप मोस्ट हैं, इनमें से कोई ना कोई तो exam में पूछी ही जाएगी और कोई भी पूछी गई तो दो नंबर आपके पक्के हो जाते हैं। एल्टीट्यूड कैसे याद रखेंगे, सबसे बड़ी बात तो ये है कि एल्टीट्यूड याद ही नहीं रहता। देखो सबसे ज़्यादा एल्टीट्यूड तो सिला पीक का है, 7025 मीटर एल्टीट्यूड स्थित है। उसके बाद लियो पार्ग्यूल आ जाता है 6791 मीटर। आपको ना ऐसे ही एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ये ध्यान रखना है, पहले सबसे ज़्यादा फिर थोड़ा सा कम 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 करके और डिस्ट्रिक्ट वाइज याद रखना है, फिर आपको ये याद रह जाएगा, नहीं भूलता फिर ये, ठीक है जी। और अब थोड़ा सा अगर सुना होगा जितना डाटा आपने ना उतना ही exam में ये अप्रॉक्सीमेटली फिर आपकी हेल्प भी करता है, ऑप्शंस को एलिमिनेट ही कर देता है फिर उस टाइम ही। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं 67 में बोलते हैं which of the following dance is performed in the memory of Buddha. तो बोलते हैं कि कौन सा डांस इनमें से परफॉर्म किया जाता है बुद्धा की मेमोरी में। अगर हम बात करें कि इनमें से कौन सा डांस जो है वो बुद्धा की मेमोरी में जो है वो परफॉर्म किया जाता है, तो बुद्धा की मेमोरी में जो है वो इनमें से क्वेश्चन नंबर 67 का जो है वो ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सांद जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सांद जो है वो परफॉर्म किया जाता है। तो देखिए जी हम क्या पढ़ते हैं अक्सर जब भी हम लाहौल स्पीति के इंपॉर्टेंट डांसेस को रिवाइज करते हैं तो हम पढ़ते हैं सांद और साबू। सांद और साबू जो है वो क्या है, वो इंपॉर्टेंट पॉपुलर डांसेज हैं और ये लाहौल वैली में जो है वो परफॉर्म किए जाते हैं। लाहौल वैली में ये परफॉर्म किए जाते हैं और बुद्धिस्ट गोम्पाज में जो है ये परफॉर्म किए जाते हैं। वैसे सान जो होता है ना, सान का मतलब ही होता है कि बुद्ध की प्रार्थना, प्रेयर ऑफ बुद्धा ही जो है वो इसका मतलब होता है, ये आपने ध्यान रखना है।
और ये बड़े ही लोकल फेस्टिवल्स हैं लाहौल स्पीति में, या फिर HIMACHal PRADESH के आप लोकल फेस्टिवल्स जो हैं वो कह लीजिए जो यहाँ पर जो है वो परफॉर्म किए जाते हैं। अगर हम बात करते हैं कि इस तरह के ही क्या कोई और भी इंपॉर्टेंट फेयर फेस्टिवल हिमाचल में परफॉर्म किए जाते हैं, अगर वो परफॉर्म किए जाते हैं तो उनके नाम क्या हैं, कहाँ कहाँ पर वो परफॉर्म किए जाते हैं। लाहौल स्पीति के ये सांत जान लिया, साबू जान लिया, और ये बुद्धा की प्रेयर इसका मतलब होता है सांत का, ये आपने जान लिया। यहाँ पर यहाँ पर जो है बाक्यांग दिया गया है, ये किन्नौर में परफॉर्म किया जाता है। बयांगचू यहाँ पर दिया गया है, ये भी किन्नौर में जो है वो परफॉर्म किया जाता है। जाप्रो यहाँ पर दिया गया है, ये भी किन्नौर में ही जो है वो परफॉर्म किया जाता है। तो ये तीनों किन्नौर के यहाँ पर दिए हुए हैं जो इंपॉर्टेंट परफॉर्म किए जाते हैं किन्नौर में। चौथा जो दिया गया है वो लाहौल स्पीति में परफॉर्म किया जाता है। हमने पढ़ा था कि जो शिमला के इंपॉर्टेंट डांसेज हैं उनमें जो है वो एक तो बुराहा डांस आ जाता है, ठोडा डांस आ जाता है, छुहारा डांस वहाँ पर आ जाता है, जो कि महासू के एरिया में भी किसी टाइम परफॉर्म किए जाते थे, जब महासू एक जिला या फिर रियासत उस टाइम हुआ करती थी, कुछ रियासतों को मिलाकर बनाई गई थी। और उसके अलावा बिरसू हो गया, झूरी हो गया, बुढ़ाहा हो गया, ये सिरमौर में परफॉर्म किए जाते हैं। कथड़ी कुल्लू का बहुत ही फेमस डांस है, वो आपने ध्यान रखना है। चंबा के डांगी और ढेपक जो है वो आपने ध्यान रखना है। तो ये अलग अलग ज़िलों के डांसेज आपने ध्यान रखने हैं, इनको नोट करना। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या दिया गया है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर 68 देखिए क्या बोला गया है। 68 में बोला गया है in which district of Himachal Pradesh is Talra sanctuary. अभी का जो सिनेरियो exam का चला हुआ है ना, उसमें सेंचुरीज exam में पूछी गई थी और यहाँ से भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होता क्योंकि मैंने सैकड़ों बार आपको ये रिवाइज करवा के रखी है। ये जो तालरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ पर जो है वो पड़ती है? Talra wildlife sanctuary district Shimla में जो है वो पड़ती है, तो इसका शिमला ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। चलिए जी, शिमला में ये पड़ती है, बिल्कुल सही बात है, परंतु HIMACHal PRADESH में और भी तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्थित हैं और क्वेश्चन पूछने का स्टाइल जो है वो एग्जामिनर का भी क्या रहता है। अगर हम बात करते हैं कि और कौन कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, देखो अगर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, तो पहले डिस्ट्रिक्ट शिमला की हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जानेंगे, जैसे कि तालरा हो गया। शिमला में ही देखो दरान घाटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी जो है वो पड़ती है, तो ये दरान घाटी हो गई, तालरा हो गई, ये इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अब देखो मैच करने को क्वेश्चन exam में दे देंगे, यहाँ पर दे देंगे इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर दे देंगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, तो ये मैच करना है। या तो दे देंगे कि कौन सी, मतलब यहाँ पर दे देंगे शिमला के साथ तालरा दे देंगे, कुल्लू के साथ कुछ और दे देंगे, बता देंगे, वो पूछ लेंगे कि कौन सी सही मैच की गई है। ये तो कुछ भी पूछ सकते हैं, आपको याद होनी चाहिए, सिंपली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। HIMACHal PRADESH की जो सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है वो कौन सी है और कहाँ पर जो है वो स्थित है? तो किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो कहाँ पर स्थित है? लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में जो है वो स्थित है। अगर हम बात करते हैं कि कौन सी ईयर में इसकी स्थापना की गई थी किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, तो 1992 में इसकी स्थापना की गई थी। Silli wildlife sanctuary Himachal Pradesh की सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और वो डिस्ट्रिक्ट सोलन में जो है वो पड़ती है। और अगर हम बात करें कि अभी exam में क्या पूछा गया था, तो अभी exam में कुगती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूछी गई थी, चंबा की जो है वो स्थित है। शायद तुंधा भी पूछा गया था, वो भी जो है वो चंबा में ही स्थित है। और लिप्पा सरंग पूछी गई थी, वो किन्नौर में जो है वो स्थित है। और काइस पूछी गई थी जो कि कुल्लू में जो है वो स्थित है।
ठीक है जी, तो वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आपने ध्यान रखनी है। हर एक डिस्ट्रिक्ट के बारे में आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का पता होना चाहिए, बिल्कुल आसान है और दो नंबर का ये क्वेश्चन कहीं नहीं जाता फिर आपका। अगला क्वेश्चन देखें 69, बोलते हैं which of the following painting does not belong to Shobha Singh. तो बोलते हैं कि कौन सी पेंटिंग जो है वो शोभा सिंह से जो है वो नहीं जुड़ी हुई है। देखो अगर हम बात करें कि कौन सी पेंटिंग शोभा सिंह से नहीं जुड़ी हुई है, नॉट जब यहाँ पर दिया गया है तो क्वेश्चन नंबर 69 का ऑप्शन ए जो है वो हिल सेंस सही आंसर हो जाएगा। ये हिल सेंस पेंटिंग जो है वो शोभा सिंह से नहीं जुड़ी हुई है। शोभा सिंह देखो एक इंपॉर्टेंट पेंटर थे और इनके द्वारा कांगड़ा ब्राइड पेंटर पेंटिंग जो है वो बहुत बार हमने exam में पढ़ी है, पूछी गई है, चाहे वो एलाइड का exam हो गया, एच एस का exam हो गया, कोई भी exam एन टी वगैरह के exam में, ऐसे एग्जाम्स में ये पूछी गई है। सोनी महिवाल पेंटिंग इनकी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी exam में पूछी गई है। गद्दी बैले एक पेंटिंग आपने इनकी याद रख लेनी है कि ये इनकी पेंटिंग है शोभा सिंह की। और शोभा सिंह आर्ट गैलरी भी स्थित है जो कि अंद्रेटा में स्थित है, अंद्रेटा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में जो है वो पड़ता है, जहाँ पर ये स्थित है। और भी इनके बारे में हम कुछ जानेंगे उससे पहले देखो पीजीटी की तैयारी अगर आप कर रहे हैं ना तो पीजीटी PAPER 1 बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। पता नहीं कितने सालों के बाद ये exam अब आएगा और पहले ही 4-5 सालों के बाद इस बार ये आया है, तो इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना चाहते हैं, अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो PAPER 1 की TEST SERIES आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में जो है वो इसका लिंक दिया गया है। देखो डाउट क्या रहता है, डाउट ये रहता है कि PAPER 1 में पास ही नहीं हुए तो PAPER 2 का क्या। तो जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे और मेरे हिसाब से अगर आप ऑनेस्टली प्रैक्टिस करेंगे ना तो पास होना कोई बहुत बड़ी बात आपके लिए नहीं है। पास इजीली हो जाएंगे, मैं तो कहूँगा कि टॉप भी कर सकते हैं अगर बड़े अच्छे से तैयारी करेंगे, PAPER 1 की TEST SERIES को ईमानदारी से प्रैक्टिस करेंगे, किताबों को अच्छे से पढ़ेंगे। तो ग्रैब करना चाहते हैं अपॉर्चुनिटी को तो देख लीजिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में उसके लिंक दिए गए हैं, वहाँ से आप अवेल कर सकते हैं। हाँ, जैसे ही आप TEST SERIES की पेमेंट कर देते हैं तो TEST SERIES का जो ग्रुप है ना उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। अगर नहीं ज्वाइन होता आपसे तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं उसके रिगार्डिंग। ग्रुप ज्वाइन कर लेना वो बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसके रिगार्डिंग आप अपने हमें जो है वो अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से मेल भी कर सकते हैं। अब देखो बात करते हैं फिर से शोभा सिंह की। तो इनका जन्म देखो वैसे तो गुरदासपुर पंजाब ज़िले में जो था वो हुआ था उस टाइम, और इनके इन्होंने जो था वो आर्मी में भी जो था वो ड्राफ्ट्समैन के रूप में नौकरी की थी, बाद में नौकरी छोड़ दी, फिर ये अपने पेंटिंग के काम में लग गए और इनकी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स इस तरह से रही। हिमाचल में और भी इंपॉर्टेंट पेंटर रहे जिनके द्वारा बहुत ही प्रसिद्ध काम किया गया, जो वर्ल्ड लेवल पर जो था वो माना गया। जैसे कि कौन, जैसे कि निकोलस रोरिक एक रशियन पेंटर हुआ करते थे, रशियन पेंटर थे, कुल्लू के नगर में आकर रहने लगे और यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे चित्र बनाए। अब नगर आर्ट गैलरी या फिर जिसको रोरिक आर्ट गैलरी कहते हैं वो इन्हीं के नाम पर स्थित है, वो आपने ध्यान रखना है। इनकी जो इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स है उसमें drop of life, drop of life इनकी एक इंपॉर्टेंट पेंटिंग है जो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ क्योंकि ये exam में पूछी गई थी एक बार। ड्रॉप ऑफ लाइफ ये इनकी इंपॉर्टेंट पेंटिंग है, ये आपने ध्यान रखना है। तो ये पेंटिंग पूछी जा सकती है इनकी। नोहरा रिचर्ड की बात करते हैं तो नोहरा रिचर्ड भी जो है वो इम्पोर्टेंट है।
इनकी जो इंपॉर्टेंट पेंटिंग है उसमें सती आ जाता है एक, सती जो है वो नोहरा रिचर्ड की एक इंपॉर्टेंट पेंटिंग है, वो आप ध्यान रखना। इसके अलावा अमृता शेरगिल का नाम आप नहीं भूल सकते। तो अमृता शेरगिल का नाम जब आपने पढ़ा ही है तो इनका जन्म हंगरी के बुदापेस्ट में जो था वो हुआ था और शिमला के साथ ही जुड़ी हुई थी। अगर हम बात करें कि इनके जो इम्पोर्टेंट चित्र थे, जो इनकी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स थी, उसमें क्या exam में पूछा जाता है तो एक ब्लैक न्यूड करके, ब्लैक न्यूड करके इंपॉर्टेंट पेंटिंग है इनकी, यहाँ पर लिख दिया मैंने, वो इंपॉर्टेंट आपने ध्यान रखना है। तो ये हमने अलग अलग पेंटर्स की पेंटिंग्स जान ली। कुछ भी exam में पूछ लिया जाए पक्का आप ठीक कर कर आएंगे। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं which of the following hydro power project is in Chenab basin. तो बोलते हैं कि इनमें से कौन सा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट ऐसा है जो चेनाब बेसिन पर जो है वो बना हुआ है। देखो चेनाब बेसिन पर अगर हम हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की बात करते हैं तो चेनाब बेसिन पर कौन सा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो बना हुआ है। यहाँ पर किलाड़ दिया गया है, शिशु दिया गया है, थिरोट दिया गया है। किलौड़ किलाड़ जो है वो पांगी पांगी डिस्ट्रिक्ट में, पांगी चंबा में जो पांगी पड़ता है वहाँ पर जो है वो पड़ता है। देखो डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो पांगी पड़ता है, पांगी का हेडक्वार्टर है ये किलाड़, ये चेनाब रिवर बेसिन पर ही बना हुआ है। शिशु की अगर हम बात करते हैं तो शिशु जो है ये भी जो है वो चेनाब रिवर बेसिन पर ही जो है वो बना हुआ है, ये आपने ध्यान रखना है। थिरोट दिया गया है, थिरोट जो है ये भी चेनाब रिवर बेसिन पर ही जो है वो बना हुआ है। ये तीनों इनके option D all of these जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये तीनों के तीनों ही चेनाब रिवर बेसिन पर बने हुए हैं। चेनाब वही नदी है जो पहले चंद्रा और भागा के नाम से जानी जाती हैं। चंद्रा और भागा तांदी नामक स्थान पर लाहौल स्पीति में मिल जाती हैं। उसके बाद ये बहती हैं चंद्रा भागा के नाम से और चंबा में एंटर करती हैं। फिर इनको चेनाब जाने जाना चेनाब के नाम से जानते हैं। उसके बाद ये चेनाब के नाम से ही जो है वो आगे जानी जाती हैं। अब हम बात कर लेते हैं शिशु परियोजना के बारे में भी, ये कहाँ पर स्थित है। शिशु परियोजना जो है वो लाहौल स्पीति में जो है वो स्थित है और 0.10 मेगावाट की ये परियोजना है। Himachal Pradesh state electricity board limited जो है वो इसको एग्जीक्यूट करता है। थिरोट परियोजना जो है ये भी जो है वो लाहौल स्पीति में ही स्थित है। 4.50 मेगावाट की ये परियोजना है और Himachal Pradesh state electricity board limited ही जो है वो इसको एग्जीक्यूट करता है। और एक योजना जो ये बच जाती है किलाड़ योजना, ये योजना जो है वो चंबा में स्थित है। 0.30 मेगावाट की ये परियोजना है और Himachal Pradesh state electricity board limited ही इसको एग्जीक्यूट करता है। ये तीनों परियोजनाएं Himachal Pradesh state electricity board limited के द्वारा ही एग्जीक्यूट की जाती हैं। कैपेसिटी आपने जान ली, इतना काफ़ी है यहाँ से याद रखने के लिए। और एलाइड की तैयारी कर रहे हैं तो एलाइड की TEST SERIES का लिंक भी पीजीटी की TEST SERIES के साथ ही दिया गया है, तो एलाइड की TEST SERIES को भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और वहाँ से आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। एलाइड का exam तो ऐसा है कि सभी एग्जाम्स की तैयारी आपकी एक साथ ही करवा देगा अगर आप ईमानदारी से तैयारी कर रहे हैं। कमियां भी पता चल जाएंगी, तैयारी भी साथ में हो जाएगी। चलो आप Himachal Pradesh public service commission की तैयारी कर रहे हैं तो वहीं से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछते हैं।
ये जो Himachal Pradesh public service commission था, इसकी स्थापना कब की गई थी और इसके जो पहले अध्यक्ष बने थे वो उनका क्या नाम था? पहले अध्यक्ष इसके, इसकी स्थापना कब की गई थी, ये आप जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। TELEGRAM पर अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM पर जुड़ने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one जो है वो सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। TELEGRAM पर जरूर ज्वाइन कर लें, डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी मिलती रही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patience.